नमस्कार आज मेरी यानि महाराश्ट्रा इंडस्ट्री इस डेवलप्मेंट इंस्टिट्यूट आपके लिए लेकर आया है प्लास्टिक टेबल मैनिफेक्ट्रिंग बिसनस पर एक विशेश डॉकिमेंटरी प्लास्टिक टेबल जो हम अपने रोज मरा के लाइफ में सब जगर देखने को मिलते हैं और इसका उप्योग भी बढ़ता हुआ दिख रहा है प्लास्टिक टेबल वजन में हलके होने के कारण ट्रांस्पोर्टेशन करने के लिए भी आसान होते हैं प्लास्टिक टेबल पर पानी या कोई लिक्विट की कारण डामेज नहीं होता है प्लास्टिक टेबल ये अलग-अलग रंग और स्टाइल में मिलने की कारण इसके डिमांड मार्केट में बढ़ रही है और ये टेबल लकडी और मेटल टेबल से भी सस्ते होते हैं इसी के कारण न्यू स्टार्ट अप, रेस्टोरंट, शादियों में इसकी डिमांड ज्यादा है प्लांट अन मशीनरी प्लास्टिक टेबल बनाने के लिए इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन की जरुरत होती है रौ माटेरियल पॉलिथाइलियन टेरप्थिलेट Manufacturing Process सबसे पहले पॉलिथिलाइन टेरप्थिलेट ग्रानुल्स हॉपर में डाले जाते हैं स्क्रू मोटर की मदद से ग्रानुल्स हीटर बंद में एक विशिष्ट टेम्परेचर पर हीट करते हैं ये गरम किये हुए ग्रानुल्स बैरल नोजल के मदद से मोल्ड कैविटी में भेशते हैं अब ग्रानुल्स को टेबल के आकार में मोल्ड कैविटी की मदद से बनाया जाता है आगे ये टेबल मोल्ड के बाहर रनर की मदद से बाहर निकाला जाता है और इस सारा तयार टेबल पैकिंग करके मार्केट में बेशने के लिए भेश दिये जाते हैं तो इस प्रकार आज हमने प्लास्टिक टेबल मैनिफैक्चरिंग बिसनस पर विशेश जानकारी प्राप्त की किसी भी प्रकार की एक्सपर्ट एडवाईज या फाइनाशियल सहायता के लिए आप स्क्रीन पे दिये हुए दोनों नमबर पर कॉंटाट कर सकते हैं और वेबसाइट पे भी विसित कर सकते हैं और नए नए बिसनस आइडियास के लिए आप हमारी यूटूब चैनल मिड़ी उद्योग विश्व को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन वेल पर भी क्लिक कीजिए अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले